दोनों पविलियन रवाना हो चुके थे एक दफा थोड़ी देर के लिए मैच में लगा जब हादिक पांडिया रन बना रहे था लिए छे विकेट तब भी गिर चुके थे लेकिन एक अजीब से रन आउट में वो भी उनका भी विकेट चला गया और आखिरकार पूरी टीम इंडिया सिमट गई एक ऐसे टोटल पर जहांपर 180 रन से पाकिस्तान ने जीत हासिल कर ली है मदरलाल जी हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद है विकरान दुपता ओविल के बाहर से हमारे साथ जुड़ चुके हैं विकरान नाउमीदी की भी हद इसी को कहेंगे कि एक ऐसी बहतरीन टीम ऐसा नहीं ये टीम इंडिया खराब हो जाती है एक ऐसी बहतरीन टीम जिसने इतनी करारी शिकस्त को आज जेला है चैंपिन्स ट्रोफी के फाइनल में सभी बात है श्वेता और बैड डे सुबह से ही क्योंकि जब विकेड मिला भारक को नो बाल पर कैच हुआ उस वक्त लग रहा था कि साइन्स अच्छे नहीं है पाकिस्तान की पहले तारीफ क्योंकि एक ऐसी टीम जो नीचे से उपर आई एक ऐसी टीम जो दो साल पहले इसलिए क्वालिफाई कर पाई थी क्योंकि वो जिम्बाबवे नहीं गई जिम्बाबवे जाते शायद पहला मैच हार जाते तो वो वेस्ट इंडिस क्वालिफाई करता पंताजा लगाईए आठ नंबर की टीम अगर आज जीती है तो ए वो टीम डिजर्फ करती थी जीतना दूसरी बात ये कि भारत ने आज बाके में वो कहते हैं ना की हाथ में प्लेट में डाल कर उनको मैच दिया टॉस जीतकर आपको पहले गिन बाजी करनी थी वो सही था फैसला लेकिन आज जीतना